नमस्कार मित्रों, इससे पिछली वीडियो में हमने तय के नियम को सीखा था और उसके बाद अभ्यास नंबर 26 के जो शब्द चिन्ह थे उन्हें हमने सीख लिया था। मुझे उम्मीद है कि अभ्यास नंबर 26 तक आपने कर लिया होगा, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। यदि कोई दिक्कत आई है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता दिया करो, मैं अगली वीडियो में उसको शामिल करने की कोशिश करूंगा। आज जो हम सीखेंगे वो अभ्यास नंबर 27 के शब्द चिन्हों को हम देखेंगे। उसके बाद हम नए के नियम को सीखेंगे कि नए का नियम कैसे लगता है। चलिए देरी ना करते हुए हम अपने टॉपिक पर आते हैं। देख लीजिए, फिलहाल देखिए अभ्यास नंबर 27 से पहले के शब्द चिन्ह जो कि सामने लिखे हैं, देख लीजिए क्या है। जैसे आपको लिखना है आवश्यक, ये लाइन खींची होगी, हमें आवश्यक लिखना है तो क्या चीज हमें लेनी है, देख लीजिए एक बार। आवश्यक लिखना है तो कुछ नहीं करना, से बनाना है और के बनाना है, से बनाना है शुरू में और के बनाना है। इसको लाइन से ऊपर ही आपको बनाना है, क्यों? क्योंकि इसमें आ की मात्रा आ रही है, ठीक है। उसके बाद लिखना है सकता या फिर सकते या फिर सके, इसको लाइन पर टच करके बनाना है। इसे पढ़ेंगे सकता, सकते और सके। लेकिन यदि मुझे शिकायत लिखनी हो तो इसमें से, के और तय दो चीजें लिखनी है। से बनाना है, के बनाना है और तय का आंकड़ा। याद होगा आपको, घड़ी की विपरीत दिशा में एक हुक लगा रहे थे, क्या पढ़ा जा रहा था? तय। पिछली वीडियो में सब समझाया है। तो लाइन से ऊपर यदि से, के और तय बना दिया जाए, पढ़ा जाएगा शिकायत। लेकिन इसी को लाइन पर बना दें, से, के और तय, ये पढ़ा जाएगा शक्ति। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद हमें लिखना है तथा और ताई। लाइन से ऊपर तय बनाना है, पढ़ा जाएगा तथा और ताई। तो लिखना है तो लाइन पर टच होकर बनाना है, क्यों? क्योंकि इसमें ओ की मात्रा आ रही है, ठीक। तथा और ताई में आ की मात्रा आ रही है, इसलिए पहले स्थान पर, तो में दूसरे स्थान की मात्रा आ रही है, इसलिए लाइन टच होके। अब लिखना है तथापि, तो इसको लगाना है लाइन कट करके, ठीक। और यदि हमें तक लिखना है, बहुत ज्यादा आता है ये तक लिखना है, तो ये जो तय का आंकड़ा है और बीच में एक ये इसका शब्द चिन्ह था, इन दोनों के बीच की आकृति बनानी है। ये क्या पढ़ी जाएगी? तक। लाइन से ऊपर ही बनानी है। ये इस है, ये तय है, इन दोनों के बीच का ये हमें आकृति बनानी है, पढ़ी जाएगी तक।
उसके बाद लिखना है आपको अन्य और नाई। क्या करना है, चूंकि ए की मात्रा आ रही है लाइन से ऊपर न बना देना है, अन्य और नाई पढ़ा जाएगा। इसी को लाइन पर टच करके बना दो न को, तो पढ़ा जाएगा नीचे और गिरा। उसके बाद हमें लिखना है नित्य। क्या करेंगे, न बनाना है, चूंकि ई की मात्रा आ रही है इसलिए ये लाइन काट के न तय और इसमें उल्टी दो इकाई बनानी है। ये उल्टी दो इकाई यह पढ़ी जाती है, ये यह, जैसे गाय का सब चिन्ह आया था, गै और ये गाय पढ़ा गया था, ऐसे ही नित्य में ये। नया और नई लिखनी है, आ की मात्रा रही है इसलिए लाइन से ऊपर नए बनाना है और इसमें उल्टी दो इकाई, क्या पढ़ा जाएगा, नया और नई। अब लिखना है नाता। क्या लिखना है, नाता। तो देखिए चूंकि आ की मात्रा आ रही है इसलिए नए बनाना है और तय लाइन से ऊपर ही बनना है। नेता लिखना है, चूंकि ए की मात्रा आ रही है इसलिए दूसरे स्थान पर यानी लाइन से टच होकर। नीति लिखना है, ई की मात्राएं आ रही हैं तो सर लाइन से कट होते हुए बनेगा नीति। सबसे मोस्ट आवश्यकता का सब चिन्ह है। क्या करना है, ये जो आवश्यक लिख रहे थे ना, ये आवश्यक, इसमें छोटा सा तय बनाना है। इतना बड़ा तय नहीं बनाना है कि आपने इतना बड़ा तय बना दिया, छोटा सा बनाना है, तक वाला, जो तक वाला छोटा सा। ये पुनः देख लो कैसे बनेगा, आवश्यकता ये बनेगा। ठीक, बहुत मोस्ट है, पुनः देख लीजिए। <clears throat> आवश्यक लिखना है तो लाइन से ऊपर से और के बनाना है, पढ़ा जाएगा आवश्यक। सकता, सकते और सके पढ़ना है तो लाइन पर बना देंगे से और के। शिकायत लिखना है तो लाइन से ऊपर से, के और तय। अब यदि इसमें आपको कंफ्यूजन हो कि इसमें तो ई की मात्रा आ रही थी, ये आपने लाइन से काटते हुए क्यों नहीं बनाया, लाइन से ऊपर क्यों बनाया है, तो इसका एक लॉजिक है। लॉजिक ये है, याद करने की ट्रिक है सब। शिकायत आप किससे करते हो, ये क्या है, ये आपकी लाइन है और ये जो सब चिन्ह बना है लाइन से ऊपर बना है, मतलब आपसे ऊपर। मैं बताता हूं, ये जमीन है, हम यहां हैं जमीन पर, तो ये जो शिकायत का सब चिन्ह है लाइन से ऊपर बना है, मतलब आप शिकायत किससे करोगे, अपने से छोटे से या अपने से बड़े से? शिकायत हमेशा अपने से बड़े से होती है, छोटे पर तो बस पीटा जाता है छोटे को, तो अपने से ऊपर वाले से होती है शिकायत, इसलिए शिकायत का सब चिन्ह कहाँ है, लाइन से ऊपर। लेकिन शक्ति किसे दिखाई जाती है, जो आपसे नीचे हो, जो आपकी बराबर का हो। आप कहाँ थे, इस लाइन पर, तो शक्ति कहाँ है, लाइन पर। ऐसे याद रखना कि शिकायत अपने से ऊपर वाले से होगी और शक्ति अपने बराबर वाले को दिखाई जाएगी या फिर अपने से छोटे को। ऐसे याद रखना, शक्ति का सब चिन्ह लाइन पर है और शिकायत का सब चिन्ह लाइन से ऊपर। लाइन से ऊपर तय बना दूंगा तो तथा और ताई पढ़ा जाएगा, बहुत आता है। तो लिखना है तो लाइन पर टच होते हुए तय बना दूंगा। तथापि लिखना है तो लाइन काट के। तक लिखना है तो तय के वर्ग से, जो तय का व्यंजन हम बनाते हैं उसका आधे भाग में बनाना है। अन्य नाई लिखना है तो नए बनाना है लाइन से ऊपर, नीचे और गिरा लिखना है तो ये लाइन पर यानी नीचे ही बनाना है। नित्य लिखना है तो नए बनाना है तय और उसमें उल्टी दो इकाई।
नया और नई लिखना है तो नए बनाना है और इसमें यह नाता लिखना है तो नए से ऊपर ऊपर नए और तय, नेता लिखना है तो लाइन पर और नीति लिखना है तो लाइन काट के, आवश्यकता लिखना है तो ये जो आवश्यक लिखा था इसमें बस तय और बना दीजिए, ये हो जाएगा आवश्यकता। ठीक है, आगे देखिए। देखिए सर, इससे पहले हमने वीडियो में तय के आंकड़े को सीखा था, आज जो हम सीखेंगे वो नए के आंकड़े को सीखेंगे। तय में हमने क्या सीखा था कि ये घड़ी की विपरीत दिशा में चल रहा था। जैसे हमें लिखना था, हम दोनों को एक साथ लेकर चलेंगे, तय को और नए को। क्या था तय में? क्या था कि यदि मुझे कै तय कत लिखना था और मुझे लिखना है कै न कन। तय का जो रूल है वो नए के बिल्कुल विपरीत है, यानी नए का जो रूल है वो तय के विपरीत है। जैसे कै ते कत लिखना था तो कै और ये तय इस तरह से ही बनाया था, तो बस इसका उल्टा कर दो। उल्टा का मतलब है कै और ये न, ये घड़ी की विपरीत दिशा में घूमा है और ये घड़ी की दिशा में। मतलब यही है कि कै वर्ग में, च वर्ग में, ट वर्ग में, प वर्ग में और र में क्या होना है, जितने भी सरल रेखा वाले व्यंजन हैं उनमें ये तो लग रहा था घड़ी की विपरीत दिशा में और ये लगेगा घड़ी की दिशा में। कैसे? जैसे कै में तय लगाया कत, ऐसे ही यदि च में तय लगाया तो च ते चत, तो च में न लगेगा घड़ी की दिशा में। देखो ऐसे क्या हो जाएगा, च और न चन। ऐसे ही यदि ट में तय लगाऊं तो ट और त टत, ऐसे ही ट में न लगाऊं तो ट और न टन, ऐसे ही प में तय लगाऊं तो प ते पत, ऐसे ही प में न लगाऊं तो प न पन, ऐसे ही रे में तय लगाऊं तो रे ते रत और रे में न लगाऊं तो रे और न रन। देखिए इसमें ऊपर की तरफ, इसमें नीचे की तरफ, इसमें घड़ी की विपरीत दिशा में, इसमें घड़ी की दिशा में, सब घड़ी की दिशा में घूमे हैं। तो मतलब एक बात क्लियर है कि घड़ी की विपरीत दिशा में जो चल रहा है वो तय का आंकड़ा और घड़ी की दिशा में जो चल रहा है वो नए का आंकड़ा। यहां तक क्लियर है। उसके बाद बात थी कि व्रत वाले व्यंजनों में कैसे लगाएंगे, तो देख लीजिए व्रत वाले व्यंजनों में क्या है। जो व्रत के व्यंजन थे उसमें यदि तय को लगा रहा हूं और नए को लगा रहा हूं, कैसे लग रहे थे? दोनों अंदर की तरफ ही लग रहे थे, अंदर की तरफ। अंदर की तरफ मतलब यदि मुझे तत् लिखना था तो तय ऐसे आंकड़ा लग रहा था और ये डैश क्या पढ़ा जा रहा था, तय तय तत्, या ऐसे लगा के ऐसे। नए में क्या करना है, ये झंझट ही खत्म है नए में। नए में तो बस ये गुंडी अंदर को लानी है, क्या हो जाएगा तय न तन, ऐसे ये हो जाएगा तय न तन। आपको इसमें एक शब्द चिन्ह याद होगा, एक शब्द चिन्ह पढ़ा था हमने, ये लाइन से ऊपर द, ये था यदि और दाम।
ऐसे ही लाइन पर पढ़ा था दे, देना और देता। लाइन काट के पढ़ा था दिन, दी और दिया। एक शब्द चिन्ह पढ़ा था दे और इसमें अंदर की तरफ ये घुंडी थी। ये शब्द चिन्ह किस चीज का था आपको याद आ रहा हो तो बता दूं, ये शब्द चिन्ह था दान का। कैसे? ये जो हुक अंदर की तरफ है ये ये न था और इसी हुक को बनाकर अगर डैश लगा दूं तो ये न ना होकर के क्या हो जाता है, तय। तो ये तो हो जाता है दे और न, और ये हो जाता है दे, तय और तय। ठीक, माने सीधी सी बात है कि जब मैं उसमें हुक लगा दूंगा, ये छोटा सा हुक, तब ये तय है, और हुक ना लगा करके ऐसे ही छोड़ दूं तो क्या है, न। तो बताइए भैया क्या है ये, ये क्या हुआ, मैं ते मत। ये क्या हुआ, न ते नत। तो ये क्या हुआ, मैं न मन, क्योंकि इसमें डैश लगाया ही नहीं। और ये क्या हुआ, न न नन। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ऐसे ही ये क्या था, ले ते लत, ठीक है। ऐसे ही ये क्या हो जाएगा, ले और न, ठीक, क्योंकि इसमें डैश नहीं है। तो सीधी सी बात है, तय के प्रयोग को अगर आपने सही से सीखा है तो न का कुछ नहीं है, जस्ट उसके अपोजिट है। जैसे तय बना रहे थे उसके अपोजिट न है। बहुत सीधा सा और सरल रूप में है, आपको याद भी होगा। इससे रिलेटेड कुछ उदाहरण देख लेते हैं, क्या-क्या शब्द इसमें बनते हैं। बस ये याद रखना कि तय का जो हमने आंकड़ा पढ़ा है उसके बिल्कुल अलग न का आंकड़ा है। जैसे हमें लिखना है कनक, जैसे लिखना है पेन पे पनप, जैसे लिखना है के आ न ऊ न कानून, जैसे लिखना है ख न ई जे खनिज, जैसे लिखना है मारना, जैसे लिखना है खाना, जैसे लिखना है रोना, जैसे लिखना है पाना। ये चाबी वाला पाना नहीं है, किसी को कोई चीज को पाना। ऐसे लिखना है जैसे कान, जैसे लिखना है काना। अभी रूल बताऊंगा, एक रूल और है। ऐसे लिखना है पानदान, ठीक, जैसे लिखना है पंसारी, जैसे लिखना है तानना, ठीक। इतनों को ही देख लीजिए। देखिए इसमें भी क्या है, जैसे तय है वैसे ही न है। क्या बताया है, यदि तय को दो तरह के शब्द थे, क्रिया शब्द और एक था संज्ञा शब्द। आपको याद होगा तय में बताया था आपको तय में कि एक क्रिया शब्द होते हैं और एक संज्ञा शब्द होते हैं। तो क्रिया शब्द में क्या बताया था तय को, कि वो तय ना पढ़ा जा करके क्या पढ़ा जाएगा, ता, ते और ती, ये चीज पढ़ी जा रही थी। जैसे हम लिख रहे थे कै रे और इसमें तय, क्या पढ़ रहे थे इसको, कै रे तक करत भी पढ़ रहे थे, या फिर इसको पढ़ रहे थे करता, करते और करती, क्रिया शब्द में पढ़ रहे थे। ऐसे ही <clears throat> न में भी क्या होगा, क्या क्या पढ़ा जाएगा, न, न के आंकड़े को ना पढ़ेंगे, ने पढ़ेंगे और नी पढ़ेंगे, तीनों चीजें पढ़ के चलेंगे। तो सर करता तो ये है, तो करना कैसे हो जाएगा, कै रे और ने, क्योंकि न का आंकड़ा जो होता है, जो रूल है उसका घड़ी की दिशा में, तो ये क्या हो जाएगा, कै रे न, करण भी यही है। और क्रिया शब्द बनाऊं तो करना, करने और करनी, तीनों चीज यही है। जैसे मुझे लिखना था खाता, तो मैं कैसे लिख रहा था, ख और ये तय, आ की मात्रा यहां थी तो ये लिखा खात, मतलब खाता, खाते और खाती। ऐसे ही खाना लिखना हो, जैसे मुझे खाना है, खाना क्या खाना है, कुछ खाना है, क्रिया शब्द में आएगा तो ये न, ये हो जाएगा खाना। अब खाने और खानी भी आ जाएगा, नहीं आएगा, खान खाना ही आएगा। मैंने कुछ खाना है, मुझे कुछ खाना है, मुझे खाना खाना है, तो ये खाना क्रिया शब्द में भी आता है। ऐसे ही यदि संग सॉरी तय में यदि आएगा तो ता ते ती, न में आएगा तो ना ने नी। संज्ञा शब्द में सिर्फ तय पढ़ा जा रहा था, ऐसे ही संज्ञा शब्द में न भी सिर्फ न पढ़ा जाएगा। देखिए यूज करते हैं इसमें, जैसे मुझे लिखना है कनक, तो कै बनाऊं, न बनाऊं और कै। अच्छा ये क्या बना रहे थे, कै तय कतक लिख रहे थे ना, तय ऊपर था, तो ये क्या हो गया, कै बनाना है, न बनाना है और न, कनन। ऐसी पनन लिखना है, कनक हुआ, पै न और ये पै पनप। अच्छा ये क्या था, पै तैन पे पतप था, ठीक। ऐसी कानून लिखना है तो देखिए कै बनाइए, न बनाइए और न बनाइए। अब दो तरीके हैं, या तो ऐसे बना लो कै न और न, ठीक है। अब बनाइए, मात्रा लगाइए, कै पर आ की मात्रा ये कै आ, उसके बाद न पर ऊ की मात्रा है, लेकिन इस न का तो आंकड़ा बना दिया, तो किस पर ट्रांसफर होगी, इस वाले न पर, तो कहाँ आ जाएगी ये, इसमें कहाँ आएगी आ की मात्रा यहाँ, और न पर ऊ की मात्रा ये आ जाएगी, न आ न ऊ न, <clears throat> पहले वाले न पर ही है, ठीक। खनिज लिखना है तो बनाइए ख, उसके बाद न और उसके बाद जय। ख पर न पर ई की मात्रा कहाँ जाएगी ये, क्योंकि जय पर पहुंचेगी, न पर तो पहुंचेगी ही नहीं, क्योंकि न पर मात्रा नहीं लगेगी, तो ट्रांसफर किस पर होगी, जय पर, तो जय की मात्रा कहाँ जाएगी, इधर पहले स्थान पर। मारना लिखना है तो मैं बनाओ रे बनाओ और न हो गया। मारन लिखा गया मारन, लेकिन क्रिया शब्द बनाऊंगा तो मारना, मारने और मारनी, क्या हो जाएगा, मारना। खाना लिखना है फिर वही आ गया ख और न, क्या लगाऊं, ये हो जाएगा खाना। ऐसी रोना लिखना है, खाना में क्या है, आप खाना वो मत पकड़ना, मुझे खाना दो, मुझे अमरूद खाना है, क्रिया शब्द में भी आता है, मुझे अमरूद खाना है, ठीक, क्रिया शब्द में भी आता है और संज्ञा में, दोनों में आता है। रोना लिखना है तो रे बनाओ और न बनाओ, ओ की मात्रा ये, दोबारा देख लो, रे बनाना है और न, ओ की मात्रा ये, लिखा गया है रोन, लेकिन क्रिया शब्द में यदि आऊं तो हो जाएगा रोना, क्रिया शब्द बनेगा ना, ठीक। पाना लिखना है तो पाना दो तरह के होते हैं, एक तो मुझे उसको पाना है क्रिया शब्द में, और एक पाना होता है जो चाबी पोना होता है, आपने देखा होगा, जिससे बोल्ट कसे जाते हैं, वो पाना होता है। तो वहां पे तो संज्ञा है, यहां पर क्रिया है पाना, तो कैसे लिखा जाएगा? पै और ये न, आ की मात्रा यहां, न का आंकड़ा है, अगर ऐसे लगा दूं तो तय का आंकड़ा, तो ये पात हो गया, पाता पाते पाती, ये खाना हो गया, ठीक है जी। कान लिखना है तो कै और ये न, आ की मात्रा, कान। अब काना मत पढ़ लेना इसको, काना संज्ञा शब्द होता है, क्रिया शब्द नहीं। ये आ गया काना, तो देखिए काना क्या ऐसे लिखा जाएगा? नहीं लिखा जाएगा ना, तो क्या करें, न पर आ की मात्रा है तो अब न का आंकड़ा नहीं बन सकता, अब न पूरा बनाना पड़ेगा। कैसे? का और ना। पानदान लिखना है तो पै में न का आंकड़ा लगाइए, द बनाइए और न, कहाँ आएगी मात्रा ये, दा पे आ की मात्रा ये। पंसारी लिखना है तो पै बनाइए, न बनाइए, से बनाइए, रे बनाइए, पै न से आ, से पर आ की मात्रा यहाँ, रे पर ई की मात्रा ये, पंसारी। तान ना लिखना है तो तय बनाइए, न बनाइए, न बनाइए, आ, ता पर आ की मात्रा ये, ता न न आ, तान ना। यहां तक मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगर ये समझ नहीं आया है तो एक बार तय के आंकड़े को देख लीजिए, इससे पिछली वाली वीडियो को, तब आप इस वीडियो को देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। और बस इससे अगली वीडियो में हम आपको अभ्यास नंबर 28 के जो शब्द चिन्ह है वो बताएंगे। फिलहाल आप इसी वीडियो को देखें, तब तक के लिए, जब तक अगली वीडियो आती है, मैं आपसे विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार।